देखिए, अभी जो है जिला स्तर की एक बहुत ही अच्छी भर्ती निकाली गई है। वृद्धा आश्रम जो होता है ना, उसी में आपका भर्ती होने वाला है, जिसमें आपका अकाउंटेंट का पोस्ट है और सफाई कर्मी का पोस्ट है। और देखेंगे तो और भी अलग अलग प्रकार के जो पोस्ट होता है, जैसे कि रात्रि प्रहरी हो गया, धो जो कपड़ा धोने वाले धोबी होते हैं उनके पदों पे भर्ती निकाली गई है। और भी कई अलग अलग प्रकार के जो है पदों पे जो भर्ती निकालने की टेंडर है उसको निकाल दी गई है। ठीक है, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से पोस्ट रखे गए हैं, किस तरह से आपका भर्ती होने वाला है और आपका जो है पूरी तरह से सीधी भर्ती होगा, कोई इसमें इसमें एग्जाम नहीं होता है, सीधी आपका भर्ती होने वाला है। और इसमें जो है अच्छा खासा आपको सैलरी भी देखने को मिलेगा, किसी को पाँच हज़ार, किसी को सात हज़ार, किसी को दस हज़ार, बीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार रुपये तक जो है सैलरी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और इसमें आप मैट्रिक पास हैं, कम पढ़े लिखे भी हैं तो आवेदन यहाँ पे कर पाएंगे। तो इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है कि भर्ती कहाँ से निकाली गई है, किस तरह से इसमें आपको आवेदन करना होगा। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, मेरे पास जो है एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि कार्यालय नगर निगम बेगूसराय के द्वारा इसको जारी किया गया है। आप यहाँ पे देखेंगे तो इसमें बोला गया है कि जो भी मुख्यमंत्री वृद्धजन आश्रय स्थल योजना है उसके तहत जो भी जिला मुख्यालय है बेगूसराय, उसमें 50 बेड यानी कि एक यूनिट का संचालन नगर निगम क्षेत्र के वार्ड संख्या 29 में स्थित सामुदायिक भवन बाधा में किया जाना है। इस हेतु इच्छुक व्यक्तियों से अभिरुचि की अभिव्यक्ति आमंत्रण सूचना आमंत्रित की जाती है। उस संबंध में नगर विकास एवं आवास विभाग बिहार पटना के प्रतांग कितना में मानव बल की सेवा आउटसोर्सिंग एजेंसी के माध्यम से प्राप्त किया जाना है। यानी कि जो भी आपके जिला मुख्यालय बेगूसराय है उसमें 50 बेड का जो भी वृद्धा आश्रय स्थल बनाया गया है उसमें जो है भर्ती निकाला गया है। ठीक है, जो कि आउटसोर्सिंग कंपनी के माध्यम से आपका भर्ती यहाँ पे होने वाला है। तो इसके लिए जो है टेंडर निकाला गया है। ठीक है, अब देखेंगे तो इसमें बताया गया है कि सबसे पहले टेंडर जो है यहाँ पे बताया गया है कि जो भी टेंडर की जानकारी की जमा करने की जानकारी है, देखेंगे नगर निगम जो कार्यालय है बेगूसराय में जमा करना होगा। और इसका जो निविदा जमा करने की अंतिम तिथि है वो 27 तक रखे गए हैं और निविदा खुलने की जो तिथि है उनतीस सात को यहाँ पे खुलेगा। यानी कि क्या होगा कि ये टेंडर निकाला गया है, अब टेंडर में क्या होगा कि जो भी आउटसोर्सिंग कंपनी है जो कि मेन पावर हायर करके विभाग को देगी वो अपना फॉर्म को भरेगी और अपना जो टेंडर है उसको लेगी। ठीक है, टेंडर मिलने के बाद जो है भर्ती यहाँ पे कराई जाएगी। तो इसमें कौन-कौन से पदों पे भर्ती होगी इसकी जानकारी यहाँ पे बताई गई है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे तो इसमें जो है बताया गया है कि अधीक्षक का यहाँ पे पोस्ट रहेगा, जिसके लिए आपने एम एस डब्ल्यू मनोविज्ञान समाजशास्त्र में स्नातकोत्तर या फिर आपने स्नातकोत्तर डिप्लोमा किया हुआ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। काउंसलिंग एवं रिहेबिलिटेशन एवं सामाजिक क्षेत्र में काम करने का कम से कम पाँच साल का कार्य अनुभव है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें जो है देख सकते हैं कि एक पोस्ट रखे गए हैं और पैंतालीस हज़ार रुपये जो है सैलरी मिलेगा। बाकी कार्य आपका दायित्व क्या होगा ये आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। फिर देखेंगे तो कार्यालय सह सहायक सह लेखापाल के पदों पे यहाँ पे भर्ती होगा, मतलब कि ये लेखापाल का पोस्ट आपका रहने वाला है, जिसमें बीकॉम आपने किया हुआ है और साथ में कंप्यूटर जो प्रचलन होता है उसमें डिप्लोमा किया हुआ है एवं दो साल का जो प्राशंसिक अनुभव है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। यानी कि बीकॉम के साथ आपने ये D C A D C A किया हुआ है और दो साल का इसमें अनुभव है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। एक पदों पे भर्ती निकाली गई है, तीस हज़ार रुपये जो है सैलरी आपको देखने को मिलेगा। बाकी आपका काम क्या रहेगा तो भुगतान राशि का जो है वितरण करना, वाउचर भंडार वही लेखा वही जो अपडेट है वो करना आपका काम यहाँ पे होगा, ठीक है। बाकी और भी काम यहाँ पे दिया गया है जिसको आप चेकआउट कर लेंगे, सभी चीज़ों को हम कवर करेंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देखेंगे केयर गिवर्स का जो है एक पोस्ट इसमें मेंशन किया गया है कि केयर गिवर के पदों पे जो है भर्ती होगी, जिसमें मैट्रिक तथा कम से कम दो साल का अस्पताल का अनुभव है तो फॉर्म को भर सकते हैं। तीन पदों पे भर्ती होगी, ठीक है। पच्चीस हज़ार रुपये जो है सैलरी आपको देखने को मिलेगा। बाकी धोबी का पोस्ट है, अब कार्य करने में सक्षम है, कुशल है, स्वस्थ व्यक्ति हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं, कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं मांगा गया है। एक पदों पे भर्ती होगी, सोलह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसमें आपको वस्त्र, अन्य कपड़े, चादर आदि की धुलाई, आयरन करना होगा। बाकी यहाँ पे सुरक्षा प्रहरी का पोस्ट है, यानी कि जो भी नाइट गार्ड होते हैं उनका पोस्ट है। और कार्य करने में आप सक्षम हैं, कुशल है, स्वस्थ है तो फॉर्म को भर सकते हैं। दो पदों पे भर्ती होगा, सोलह हज़ार रुपये जो आपको सैलरी है वो देखने को मिलेगा। शारीरिक रूप से विभिन्न कार्य करने में दक्ष हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो डॉक्टर का पोस्ट है, इसमें आपने एम बी बी एस किया हुआ है, पार्ट टाइम में आपका काम करना है तो एक पदों पे भर्ती है, सोलह हज़ार रुपये जो है सैलरी आपको देखने को मिलेगा। आपका क्या दायित्व रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो नर्सिंग का भी पोस्ट है, तो नर्सिंग के संबंधित जो भी लोग हैं तो वो फॉर्म भरना चाहते हैं, जैसे कि आपने इंटरमीडिएट किया हुआ है और राज्य सरकार के मापदंड के अनुसार नर्सिंग संबंधित प्रमाण पत्र एवं संबंधित क्षेत्र में दो वर्षीय का अनुभव है तो फॉर्म को भर सकते हैं। एक पदों पे भर्ती है, पंद्रह हज़ार रुपये आपको सैलरी यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे फिजियोथेरेपिस्ट का पोस्ट है, बताया गया है कि इसमें आपने मान्यता प्राप्त संस्थान से फिजियोथेरेपी में स्नातक योग्य सांस्कृतिक ऑक्यूपेशन किया हुआ है थेरेपी में और तीन साल का जो है कम स्नातक किया हुआ है और तीन साल का जो है कार्य अनुभव है तो फॉर्म को भर सकते हैं। एक पोस्ट है, दस हज़ार रुपये आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे सफाई कर्मचारी सह सहाय के पद पे आपका जो है भर्ती होने वाला है। प्रत्येक दिन में दो बार जो है भ्रमण आपको करना होगा। सक्षम कार्य कुशल एवं स्वस्थ व्यक्ति फॉर्म को भर सकता है। दो पोस्ट है, आठ हज़ार रुपये जो है सैलरी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखेंगे योगा शिक्षक की भी यहाँ पे भर्ती होने वाली है, तो इसमें बताया गया है कि मान्यता प्राप्त संस्थान से योग्य सांस्कृतिक ऑक्यूपेशन थेरेपी में आप यहाँ पे स्नातक एवं कम से कम तीन साल का अनुभव रखे हुए हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। एक पदों पे भर्ती है, पाँच हज़ार रुपये आपको सैलरी यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि देखिए सबसे पहले क्या होगा कि इसका जो निविदा है यानी कि टेंडर है वो निकाला गया है, ठीक है। तो सेवा प्रदाता एजेंसी संस्था के द्वारा उपलब्ध कराए गए मानव बल का निर्धारित मानदेय का सीमा भुगतान उनके संस्था को किया जाएगा। यानी कि जो भी कंपनी इसमें टेंडर लेगी वो अपने हिसाब से अपना मान मेन पावर देगी, यानी कि लोगों की भर्ती कराएगी और उससे जो भी हम लोग का एग्रीमेंट होगा उसके हिसाब से हम लोग उसको पेमेंट करेंगे और वो जो है पेमेंट आपको करेगी। तो सेवा प्रदायी के रूप में न्यूनतम देख सकते हैं कि इतना परसेंट की राशि में तीन परसेंट लाभ और इतना परसेंट शुल्क के रूप में तथा अधिकतम सात परसेंट स्वयं व्यवहार शुल्क जो न्यूनतम होगा अलग से देय होगा। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि श्रम कानून के तहत भुगतान राशि में निर्धारित ई पी एफ की कटौती एवं अंशदान की राशि तथा ई एस I की राशि सेवा प्रदाता संस्था संस्था के द्वारा दिया जाएगा, यानी कि जो भी आपका आउटसोर्सिंग कंपनी होगी उसके माध्यम से प्रोवाइड कराई जाएगी। उपलब्ध कराए गए मानव बल का कभी भी नगर निगम अथवा अन्य विभाग से अपनी अस्थायी सेवा हेतु दावा नहीं किया जाएगा, यानी कि आपका जो है परमानेंट जॉब नहीं होगा, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपका जॉब लगेगा जो कि परमानेंट नहीं होगा। बाकी बताया गया है कि सेवा प्रदाता को ई एस I, ठीक है, ई पी एफ ओ निबंधित होना आवश्यक होगा, यानी कि जो भी एजेंसी इसमें भाग लेगी उसका वो चीज़ होना ज़रूरी होगा। तो ये जो है सब एजेंसी के लिए बोला गया है। तो एजेंसी यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें भाग लेने के लिए दो लाख रुपए तक का जो है बैंक ड्राफ्ट बनवाकर यहाँ पे जमा करेगी। तो अब क्या होगा कि जो भी एजेंसी इसमें चयनित होगी, जैसे कि मान लीजिए जो भी आउटसोर्सिंग कंपनी इस टेंडर को लेगी वो अपने हिसाब से जो भर्ती निकालेगी और भर्ती कराएगी। तो उसके लिए हम अलग से वीडियो लाएंगे, बताएंगे कि किस तरह से जो है भर्ती हो रही है और कौन से आउटसोर्सिंग कंपनी ने इसका टेंडर लिया हुआ है। तो जैसे ही उसका अपडेट आएगा, भर्ती आएगा, तो आपको हम अलग से वीडियो बनाकर जानकारी उपलब्ध करवा देंगे। और देख सकते हैं कि टेंडर भरने का जो है सत्ताईस तक डेट है और उसके बाद उनतीस को जो है इसका जो टेंडर है वो खुलेगा। उसमें जो भी लोग ज़्यादा बोली लगाएंगे, जो भी एजेंसी वाले हैं, उनको यहाँ पे मेन पावर हायर करने के लिए रख लिया जाएगा। वो लोग अपने हिसाब से मेन पावर हायर करेंगे और सीधे विभाग को देंगे और इन लोग जो है इन पदों पे यहाँ पे काम करेंगे। बाकी यहाँ पे मासिक मानदेय जो है आउटसोर्सिंग कंपनी के माध्यम से ही दी जाएगी, बाकी विभाग जो है आउटसोर्सिंग कंपनी को अपना पेमेंट करेगा। तो इस तरह से मैंने जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया। जैसे ही भर्ती की जुड़ी कोई भी जानकारी आती है तो सबसे पहले आपको अपडेट कराने की कोशिश करेंगे। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है पूरी जानकारी इस वीडियो में शेयर करने की कोशिश किया कि इसका जो टेंडर है वो निकाला गया है। अब जो भी आउटसोर्सिंग कंपनी यहाँ पे इसमें टेंडर को अप्रूव करेगी, यानी कि टेंडर उसको मिलेगा, उसके माध्यम से ही भर्ती कराई जाएगी। तो जैसे ही टेंडर अप्रूव हो जाता है और भर्ती निकाली जाती है तो उसके लिए हम अलग से वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी उपलब्ध करवा देंगे।
बाकी मैंने सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। ज़्यादा जानकारी के लिए इसका जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जिस पर क्लिक करके इसका जो नोटिस है उसको आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और हर एक अपडेट के लिए अभी तक आपने टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लिक करके जाकर ज्वाइन कर लीजिए। Thank you very much.